जेट इस्वर्दास मोधी जी उनकी हवेली की खिट किया एंसे टेसाद यह की पिलर के निकाशी करके क्या हुआ है कि कलर उस टाइम कलर बनता नहीं था और यह सब फुलों को मिट्टी का कलर बना के कलर क्या हुआ है अक्थियास बताइए यह मैं सेट जी इस उदाजी मोदी इनके बेटें पांच यह एक गेट जो गेट लगा हुआ है यह एक रूम का नहीं है इसके अंदर 18 कमरे होते थे दो हाई गाईज वेलकम बेक टुमाई योट्यूब चेनल गाईज इस वीडियो में आज आपको लेकर के आगया हूँ राजस्तान के सेखावाटिक शेत्र में सेखावाटिक शेत्र जो है विख्यात है अपने यहां पुराने समय की हवेलियों के लिए यहां के जो सेट होते थ दोस्तों और उनकी कहानी इन हवेलियों की कहानी इतियास जानेंगे इस वीडियो में और एक वर्चल ट्यूर करिएगा अपने राजस्तान सेखावाटिक शेत्र का जो गोरोसाली इतियास रहा है यहां की संपन्वता यहां की वेवाउता को महसूस करिएगा गाईज उस ज दमाने में बी यहां के सेटों ने इतनी अकूद दोलत कमाईं अपने परिश्रम से अपने श्रम से महनत से वह दिखाऊंगा मैं गाईज गाईज कई वर्सों पहले, दो सो साल पहले, उससे भी कई वर्स पहले, ये सिकावाटी शेत्र, भारत में सिल्क रूट जो होता था गाइस, वो यही से होकर के गुजरता था, तो यहां के जो सेट होते थे गाइस, जैसा कि यहां बताया था, इस्तानिये लोगों ने, इतियासकारों ने बताया था, कि जो सेट होते थे, सिल्क रूट से, जो उस्त समय में भी, जो पस्चिम के देशों की चीज़ें होती थी, वस्तवे होती थी, उत्पाद होते थे, वो इंपोर्ट करके, इंपोर्टेट वस्तवे, भारत के अलग-लग शेत्रों में, अलग-लग लोगों को इस तरह से वो पेशा कमाते थे, और जिस पेशा कमा करके, यहां कई लोगों को रोजगार भी दिया और इसे बहुत भी हविल्या बनाए, यह सेट इस्वर्दास मोदी जी की हविल्या है, और इसको 11 साल बनाने में लेगी थी, और 140 साल हो गए इसको बनाए हुए, और यह स city, और इसमें 100 ग्राम सिमेंट नहीं लेगी है, 100 ग्राम इस्टिल नहीं लेगी है, 11 साल बनाने में लेगी थी, और यह इसका मैन गेट है, दूसरे चोक का, अब रही यह की पिलर के निकास्य करके, क्या हुआ हुआ है, और यह उपर है जो गोल गोल मुर्थिया है, गोलनल है पूरा गोल्डन कलर है और यह उस टाइम कलर बनता नहीं था और यह सब फुलों को मिट्टी का कलर बनाए के कलर क्या हुआ है है पूरा कलर वैसे है और यह हां सारा कलर और यह जो है विंडों है सब कि अलग अलग कला करी एक में नहीं है हर अलग है एक जैसे जो है डिजाइन किसी एक किसी भी विंडों में देखने को ने मिलेगी और इसी कितने खिरिया है 2565 जैसे साल में 356 दिन होते हैं प्रिंडा आप देखिए उस जमाने में पानी भी इसे रखा जाता था इसे मटकों में रखा जाता था अंदर यह अलग-अलग है सारे विंडो की अलग-अलग वकलाकरी है है हरकी और साल में एक बार इनकी वो तेल लगवाते हैं दिम्मक नहीं लगे ते दो सो साल पहले निर्मान चालू हुआ था 11 साल बनके यह तर्यार हुई और शेड़ जी कलकत्ते से कमा के लाते थे यहां वे रोजगार को रोजगा देते थे और यह कलाकार रहते थे यहीं पर रहते थे शाम को खाके सौजाते थे शुबह वापिस लग जाते थे दे Civil ॅ और सो ग्राम इस्टिर नहीं लेगी मुए इसके अंदर अ筊सरा ने ए हैं और है और यह कम्रे है यह झा है भाप्र उ्याम जीया है और यह यह सारी कलाकारिय उस टाइम की है कोई वाइद नहीं नहीं करवाई हूँ तब से बनी है तब से ही आई हाँ यह देख लो है यह सारी बिंडो अलग-अलग है सर यह क्या है यह क्या है यह क्या चीज़े यह संबार यह लिए याए होते थे दोस्तों फुष्ट को आला इंद बहुत सारे अंतर्स स्रॉष से बढ़त है यह कटो बड़त सेंद अंतर से बड़े लूट आधर कोणने। यह व careless यह यह बढ़ा लमना अंदर अंदर से बड़े to समय और बच्चे ते परिवार होता था उनके फोटो राजा महारा राजा उनके फोटो बगवान के फोटो यह सब आप देख सक रहे हैं जी और गाइस जो उस जमाने में जो आपको पता ही है अपने देश पर अंग्रेजु ने राज किया था तो उनके भी फोटो यहां लगी हुई है चित्रों यहां मने हुए कि आप यह देखिए इतनी पूरानी हवेली का ताला खोला जा रहा है कि सर क्या दिखाने वाले हैं आप अमरे दोस्तों पहली बार किसी यूट्यूब चैनल के किसी वीडियो में आप देखेंगे कि जो मोदी जी की हवेली है जुन जुलू उनकी बेठक जो कहा होती थी ताला खोल करके यहां दिखाई जा रही है यह आप यूर्स के लिए अद्बूत यह मैं शेड़ जी इनके बेटे हैं पांच एक बेटा गोद गया हुआ है और चार बेटे हैं इनके यह तो गाइस यह देखिए सेखावाटी के जुन जुनु के जो हवेलियां है उसमें हम जो में कदडी है पुराने टाइम के पुराइन टाइम के बाईस जुमर यह जुमर है बड़े बड़े जुमर एच्षा और जो सेट हुए ते उस समय इस्वरदास मोदी जी सेखावाटी कि शेत्र की जो हवेली है यहां जो हवेलिया है उनमें से एक स्वरदास जी मोदी जी की हव वहां बेठा हुए गाइस अभी आप देखिए इस्वर्दास मोदी जी की जो हवेली है उसकी चछत से यह नीचे का द्रश्च देखे इधर दिखाईए सर्व इधर देखिए गाइज जो आप जो देख पा रहे हैं जुन्जुनु की इस्वर्दाज जी मोदी जी की हवेली से उस समय के जो राजा महाराजा होते थे उनका गढ़ आपको दिखेगा जो के भी खंडित हो चुका है और ऐसे पडोसी होगा करते थे यह सेट गाइज अब आ देख रहे हैं राजस्तान के सेकावाटी क्षेत्र की जुन्जुलु सेटिक के जो सेट हुए थे सेट इस्वर्दास मोदी जी उनकी हवेली की खिर्किया तीन सो तेसाट थी सिक्स्टिफाइब खिर्किया होती थी उस समय यहां यह देखिए कई कमरें होते थे अब यह इत आइडिया लगा लिजे गाइज कितने कमरें होते थे और गाइज यूही नहीं बारत सोने के चेडिया कहलाता था एसी हवेलियां बन चुकी थी आज से 200 साल पहले यहां के सेटों की होड से तो गाइज यह था मेरा सेखावाटी शेत्र के जुन्जुनु सहर की सेट इस्व गाइज अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करेगा थेंक्यू सो मच फोर वोचिंग मैं वीडियो